मैं आदेनिये सांसत सुधामूर्ती जी का अभार व्यक्त करता हूं कि कल उन्होंने चर्चा में महलाओं के आरोग्य के विशे पर बल दिया था और उसका महात्मा क्या है उसकी आवश्यक्ता क्यों ही पर बड़े विस्तार चे उन्होंने कहा था और आप उन्होंने एक बात ये भी बड़ी इमोशनल बताई थी कि मा अगर चली गई तो उसका कोई उपाई नहीं होता फिर नहीं मिल सकती ये भी बड़ी भावातमक्तातों नहीं बताया था बीमेन हेल्थ, सेनिटेशन, वैलनेस पर हमने दस वर्सों में एक प्रावियरिटी सेक्टर के आपके काम किया है आदरनी सभापती जी, टॉलेट हो, सेनिटरी पैड्स हो, गैस कनेक्शन हो, प्रेग्नेंसे के दोरान वैक्सिनेशन की व्यवस्ता हो और इसका फाइदा हमारे देश की माताओं बहनों को मिला है, आदरनी सभापती जी, आरोग्य के साथ साथ महिलाए आत्म निर्वर मनें, उस दिशा में भी हम लिगातार काम कर रहे हैं बीते वर्षव में हमने जो चार करोड घर बनाए है, उस में से ज्यादा तर घर हमने महिलाओं के नाम पर लिगाताई बैंकों में खाते खुलने से, मुद्रा और सुकन्या सम्रुद्धी जैसी योजना से, आर्थिक फैसलोब हैं महिलाओं की भूमी का भी बड़ी है, भागीदारी भी बड़ी है और एक प्रकार से वो परिवार में भी अब निर्णे प्रक्रिया का हिस्सा बढ़ने लगी है आरेने सभावती की, विमेन सेल्फ हेल्फ ग्रुप्स उससे जुड़ी दस करोड बहने उनका आत्मवास्वास तो बड़ा ही बड़ा है, उनकी आई भी बड़ी है अबी तक एक करोड बहनें जो एस पेल्फ ग्रुप में काम करती है, छोटा-छोटा गाउं में कारोबार करती हैं, मिल करके करती हैं किसी गाउंवालों की भी नजर नहीं जाती हैं पुक्रा आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूँ कि उनी में से एक करोड बहने लखपती दीदी था और हम आने वाले समय में ये आंकड़ा तीन करोड बहनों को लखपती दीदा जिवानानिय की दिशामें बढ़ा रहे हैं